गाइस ये मैंने अभी अभी नोट किया, मैंने कल भी नहीं देखा और एक्चुअली पाँच मिनट पहले ही मैंने देखा, ये अपना इंडियन रुपीज़ <clears throat> यूएस के उसमें काफ़ी कल एक एकदम से जंप है इसमें, आप देखोगे तो ये क्या कहते हैं, यहाँ से कल इसने 73.48 आप लगाओ, वहाँ से स्टार्ट किया और 74.5 है, एक ही दिन में एक रुपये का मतलब। और ये नॉर्मल नहीं है भाई, मैं पहले ही बता रहा हूँ, नॉर्मल नहीं है। और जित अगर ये और बढ़ता जाएगा तो बैंकिंग क्या कहते हैं, उस पर इफ़ेक्ट पड़ेगा और इमर्जिंग मार्केट से पैसा निकलेगा। इमर्जिंग मार्केट से पैसा निकलेगा तो सबसे पहले बैंकिंग, देन एनबीएफसी, इससे पैसा निकलेगा। मैं एक आज, आज एक वीडियो बनाऊंगा अगर मुझे टाइम लगा, जिसमें मैं बैंकिंग और एनबीएफसी पे क्या प्रेशर आने वाला है, किस वजह से आने वाला है, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। बट फिलहाल ये शॉर्ट वीडियो है, ये जो इसकी बैंड बजी है रुपये की, और तो भाई ये ज़्यादा दिन तक अपने उसमें पैसा डाल के नहीं रखेंगे एफ आई। अगर ये सेवेंटी फोर अभी सेवेंटी फाइव को भी पार कर गया तो, तो अपने यहाँ से डेफिनेटली पैसा निकलेगा। इमर्जिंग मार्केट जितनी भी है, अगर उनकी करेंसी वीक होती जाती है, डॉलर तेज़ होता जाता है, तो भैया वहाँ से पैसा डेफिनेटली निकलेगा और सबसे पहले बैंकिंग सेक्टर से ही निकलेगा। तो ये बैंक निफ्टी के लिए अच्छा नहीं है। अब मेरे को नहीं पता आज गिरेगा, कल गिरेगा, परसों गिरेगा, बट अगर ये 75 क्रॉस कर जाता है तो पक्का मनी आउटफ्लो होगा, ठीक है। इस पर आप नज़र रखिए। ये मैंने देखा ही नहीं, मैं, मैं एक्चुअली ट्रैक ही नहीं कर रहा था और मैंने अचानक से इसको कोई चार्ट वगैरह देख रहा था तो इसको देखा तो ये 74.5 एकदम से आँख खुली कि अभी तो 73 चल रहा था, तो देखा तो ये कल ही हुआ है इसमें जो कुछ हुआ है, ठीक है। इनफैक्ट कितना टॉप लग गया था इसका, 74.78 का टॉप लग गया था। तो इस पर नज़र रखिए गाइस, अगर ये नीचे नहीं आता है, ऊपर ही रहता है, तो मेरी एक सजेशन रहेगी, अपने कुछ बाई साइड के कैरी शैरी मत करना, ठीक है। ये इतना पैसा घुसा हुआ है, फिर वो देखो निकलेगा क्यों यार, जो उन्होंने पैसा डाला है और उस पैसे को उन्हें निकालना है। अब मान लो आपने दस रुपये में कुछ इन्वेस्ट किया है, ठीक है, आपने मान लो कुछ दस रुपये में इन्वेस्ट किया है, तो आप पंद्रह रुपये उस पर उसको निकालना चाहोगे कि वो रेट उतना ही रहे बट पैसा इतना गिर जाए, वो उतने ही रेट पे फिर आपको तेरह पे निकालना पड़े, समझ रहे हो ना। तो आप निकालना चाहोगे भाई पंद्रह का प्रॉफिट तो ले कम से कम, क्यों तेरह पे आने दे अगर करेंसी वीक हो रही है तो। ये फ़र्क आप समझिए। तो पक्का प्रॉफिट बुकिंग के लिए वो जाएंगे कि भैया रुपया इतना मतलब इसका दाम बढ़ता जा रहा है तो अपना इमर्जिंग मार्केट से पैसा निकालो जो लोग उन्होंने लगाया हुआ है। तो इस पर नज़र रखना अभी, क्योंकि ये खतरनाक मोड़ पे आ गया है भाई। और ये इसका छिहत्तर पिछहत्तर ना क्रॉस कर दे अभी अपने पूरा प्रॉपर रजिस्टेंस पे यहाँ पे देखो आप। तो अगर ये seventy four point seven five seven eight zero इसके ऊपर क्रॉस कर दे के पिछहत्तर के ऊपर चला जाता है तो बहुत ही ख़राब हो जाएगा अपने मार्केट के लिए, स्पेशली बैंक निफ्टी के लिए, ठीक है। दैट्स इट, ये इसको प्लीज़ ध्यान में रखिए।